क्या दोस्तों आप भी इंस्टाग्राम पर जो Private Account है उनके फ़ोटो वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो में पूरा आप बने रहिए। स्वागत करते हैं आपका हम अपने इस यूट्यूब चैनल tech jadhav पर। आज दोस्तों आपको सिखाते हैं कि Private Account का हम कैसे फ़ोटो वीडियो रील्स वगैरह देख पाएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे सर्च बार में कुछ सर्च करके आपको दिखाते हैं। जैसे देख सकते हैं इनका जो अकाउंट है प्राइवेट है और इन्हीं का हमें फ़ोटो वीडियो वगैरह देखना है। कैसे हम देखेंगे, कैसे रील्स देखेंगे, आइए आपको बताता हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो सपोर्ट करिएगा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। आइए दोस्तों आपको बताएं कैसे कैसे क्या करना है। यहाँ पर देखिए दो तरीका होता है। जैसे क्या होता है ना, हम लोग कुछ गर्ल्स को फॉलो करते हैं और उनका हम रील्स वगैरह देखना चाहते हैं और वो लोग तो प्राइवेट हम लोग को कर देते हैं क्योंकि उन लोग की आदत है। हम कैसे यहाँ पर ना देख पाएँ रील्स वीडियो वगैरह, आइए आपको बताता हूँ। देखिए सबसे पहले मैं सच्ची जानकारी देना चाहूँगा, जो भी हकीकत है उसके साथ मैं आपको बताना चाहूँगा और प्रूफ के साथ बताना चाहूँगा। सबसे पहले ऊपर थ्री डॉट देखने को मिलेगा, थ्री डॉट पर क्लिक करना है और कॉपी प्रोफाइल यूआरएल पे क्लिक कर देना है, बस कार्य हो गया। अब आपको अपने किसी एक ब्राउजर को ना यहाँ से ओपन कर लेना है, ठीक है। और ब्राउजर को ओपन करने के बाद बस लिंक यहीं पर डाल देना है। गूगल में लिंक डाल दीजिए और सर्च कर दीजिए। सर्च यहाँ पर इसमें डालिएगा, गूगल में ना ऊपर जो सर्च बार है, सर्च वाला जो लिखा है ना, इसमें डालिए और पेस्ट कर दीजिए और इस तरह से सर्च कर लीजिए। जब सर्च करते हैं तो बहुत सारे महानुभाव लोग कहते हैं कि यहाँ पर हम लोगों का जो यहाँ पर सारी प्रोफाइल है, सारा यहाँ पर रील्स है, सब देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके डेस्कटॉप साइट कर लीजिए। लोग तरह तरह की बातें बताते हैं, लेकिन होता कुछ नहीं है। हम लोग ना रील्स देख पाते हैं, ना फोटो, ना वीडियो, ना कुछ भी नहीं देख पाते हैं, बिकॉज यहाँ पे इंस्टाग्राम की प्राइवेसी इतनी कड़ी है कि हम लोग नहीं देख सकते हैं। हकीकत यही है दोस्तों, बाकी कोई कितना भी ट्रिक बता दे, हकीकत यही है, ठीक है। तो यहाँ पर किया क्या जाए, देखिए सच्ची जानकारी है कि जब तक ये लड़की यहाँ पे अपना Private Account हटाएगी नहीं तब तक हम लोग इनका कुछ नहीं देख सकते हैं, कुछ ना रील्स ना वीडियो कुछ नहीं देख सकते हैं। लेकिन आपको बताना चाहूँगा, बस प्रोफाइल फ़ोटो देख सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं बताता हूँ। ऐसे दबा के रखिए फ़ोटो पर, open image in new tab पे क्लिक कर दीजिए और बैकग्राउंड में आपका टैब ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए पाँच लिखा है ना, यहीं पर मेरा टैब आ गया है, इस पर मैं क्लिक करूँगा और देख सकते हैं मेरा यह टैब खुल गया। अब यहाँ पे इनका फोटो जूम हो गया, इस पर मैं दबा के रखूँगा और डाउनलोड इमेज पे क्लिक करके डाउनलोड कर देंगे तो फोटो डाउनलोड भी हो जाएगा। ऐसे दबा के दबा के रखिएगा, डाउनलोड इमेज का ऑप्शन आएगा, डाउनलोड इमेज पे क्लिक करके आप इस इमेज को आसानी से ऐसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। देखिए जितनी बार चाहें आप आसानी से इस फोटो को कर सकते हैं, लेकिन बाकी कुछ नहीं डाउनलोड आप कर सकते हैं। जो सच्ची जानकारी थी मैंने आपको देने का प्रयास किया। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।